हेलो दोस्तों, मैं हूं Manish और आज के इस नए टॉपिक में हम बात करेंगे कुछ नए प्रॉब्लम्स के बारे में। और उससे पहले अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, क्योंकि अगरबत्ती से रिलेटेड मैं कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं, तो हमारे channel को ज़रूर सब्सक्राइब करके रख लें। और Problems की बात करते हैं तो कुछ लोगों का जो है कमेंट्स आया हुआ था कि उनकी मशीन में जो है प्रेशर का जो है Problems ज़्यादा आ रहा है, मतलब उनका जो है कि प्रेशर का ड्रॉप आउट होना या फिर कम होना या फिर ज़्यादा होना उनका एक प्रॉब्लम था। और कुछ कुछ Problems के बारे में और हम आगे बात करेंगे। तो सबसे पहले इस प्रॉब्लम के बारे में समझते हैं। सबसे पहले बात करते हैं कि हमारा जो कटर सिस्टम है, कटर सिस्टम का सबसे बेसिक काम होता है कि प्रीमिक्स को वो प्रेशर के ज़रिए से वो पिस्टन की तरफ अंदर लेके आता है। तो इनका सेटिंग आपको कैसे करना है, सबसे पहले आपको ध्यान देना होगा कि जो ये आपका कटर है वो 90 डिग्री के एंगल में है कि नहीं। आपको 90 डिग्री चेक करना है, आपको वहाँ से सीधा पोजीशन लेना है, सीधा पोजीशन लेके यहाँ पे आपको देखना होगा। जैसे कि एक एग्जांपल मैं दिखाता हूँ, इस टाइप का आपका 90 डिग्री पोजीशन में ये रहना चाहिए। तो बात करते हैं कि प्रेशर ड्रॉप होने का कारण क्या होता है। कुछ एग्जाम्पल के रूप में मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि ये मेरे पास जो है पुराने जो है कटर्स मैं रखा हुआ हूँ और इसमें जनरली आप देखेंगे कि आपका जो ऊपर और नीचे में दो मैग्नेट जो लगे होते हैं वो पूरी तरीके से घिस जाता है। जैसा कि आपको इसमें दिख रहा होगा ये पूरी तरीके से घिस चुका है। और दूसरा चीज़ आप देखेंगे कि पीछे पीछे की तरफ आपको दो पट्टी जो है मिलेंगे, ये पट्टी भी आपको आपको देखने को मिलेगा कि पूरी तरीके से घिस चुका है। तो इसको आपको देखना है। और इनके घिसने की वजह से क्या होता है कि ये प्रॉपर तरीके से अपना जो है काम नहीं कर पाता है, जिससे प्रीमिक्स का जो है दबाव नहीं बनता और प्रेशर जो है ड्रॉप हो जाता है। तो इसका ये कारण है। और दूसरा चीज़ हम बात करेंगे कि हमारा जो कटर्स होते हैं, मतलब ये जो कटोरे जो होते हैं, इसमें भी एक प्रॉब्लम जो है ज़्यादातर देखा जाता है। जैसा कि इसका भी एग्जांपल मैं आपको दिखाता हूँ। जैसा कि ये हमारा एक कटोरा है, तो इसमें क्या होता है, हमारा जो कटर जो है कंटिन्यू रनिंग करते रहता है। तो रनिंग करने पर क्या होता है, जैसा एग्जांपल लेता हूँ मैं, इसको अपन जो है फिट कर देते हैं। और इसमें क्या होता है कि ये जब ये रनिंग लेते रहता है तो आप ध्यान देंगे कि राइट साइड का जो पोजीशन है इनका नीचे वाला वो घिस जाता है। तो घिसने की वजह से क्या होता है, जो प्रीमिक्स का जो हमारा पाउडर है, गीला पाउडर, वो प्रॉपर जो है अपने पिस्टन की तरफ नहीं जा पाता है, मतलब प्रेशर जो है नहीं बन पाता है, जिनकी वजह से एक कारण होता है।
और इसमें भी आप ध्यान देंगे कि एक छोटा सा इसमें जो है मैग्नेट इसमें लगा होता है, आपको दिख रहा होगा। इसमें एक जो है एक इंच के साइज़ में एक पत्थर लगा होता है। उनको आपको ध्यान देना है कि ये प्रॉपर सही पोजीशन में है कि नहीं, या फिर ये घिस थोड़ी ना गया है। मतलब चलते चलते भी ये थोड़ा सा घिस जाने की वजह से प्रेशर जो है हमारा ड्रॉप आउट होने लगता है और प्रॉब्लम्स आने लगती हैं। तो इनका सॉल्यूशन जो है मैं आपको बताता हूँ। आपको या तो स्पेयर पार्ट्स जो है उसको आपको चेंज करना पड़ेगा, और एक ऑप्शन ये होता है कि अगर आपका जो है कटर में खाली जो है आपको देखना पड़ेगा कि मैग्नेट ख़राब है या फिर आपका मैग्नेट और सामने और पीछे का हिस्सा दोनों ख़राब है। अगर आपका मैग्नेट ही ख़राब है तो इसको आप चेंज कर सकते हैं। इसका आपको एक्स्ट्रा जो है इसका मैग्नेट जो है आपको अगरबत्ती शॉप से मिल जाएगा, तो उसे आप गैस जो वेल्डिंग होते हैं, मतलब वेल्डिंग वर्कशॉप होते हैं, वहाँ से आपको लगवा लेना है। तो इसका भी आपका एक जो है प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा और आपको नया खरीदने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका जो है ये पीछे वाला पट्टी अगर सही है तो, अगर ये पीछे वाला पट्टी आपका ख़राब है तो ये यूज़ में नहीं आएगा। खाली अगर मैग्नेट ख़राब है तो यूज़ इसमें ले सकते हो। और इसका प्रॉब्लम जो है आप सॉल्व कर सकते हो। जैसा कि आप देख रहे हैं कि इसमें एक जो है लंबी वाली मैग्नेट जो है लगी हुई है, इसको आप जो है चेंज कर सकते हो। इसका जो मैग्नेट है वो आपको अगरबत्ती शॉप से मिल जाएगा और ये कुछ इस तरह से आपको दिखेगा। तो ये है मैग्नेट। आपको इसे जनरली जो वेल्डिंग वर्कशॉप हैं, जो गैस वेल्डिंग का काम करते हैं, उनके पास से जाके आपको इस तरह से आपको फिक्स करवा लेना है। तो ये बार बार आपको चेंज नहीं करना पड़ेगा और इसमें प्रॉब्लम्स जो है उतना ज़्यादा नहीं आता है। ये जनरली प्रॉब्लम जो है बहुत कम देखने को मिलेगा आपको। ज़्यादातर जो प्रॉब्लम्स है वो कटर के ऊपर कटर के ऊपर जो है आता है। तो इसको प्रॉपर आपको चेक करना है और अगर ये दोनों चीज़ अगर आपकी सही होंगी तो आपका जो है प्रेशर कभी ड्रॉप आउट नहीं होगा और जो है प्रॉपर वो एक सही प्रेशर के साथ चलेगा और लॉन्ग टाइम चलेगा। तो आपको इसको बार बार ध्यान देना है। और ये स्पेयर पार्ट्स ऐसे हैं जो आपको वो ज़रूरी है और आपको इसे ध्यान देना है, क्योंकि ये लॉन्ग टाइम तक नहीं चल पाते, ये बहुत जल्दी जो है ख़राब होने लग जाते हैं। तो इसको आपको ध्यान देना होगा। तो इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम्स के बारे में कुछ समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इस channel को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और मिलते हैं कुछ नए टॉपिक्स में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।